Hello guys, you are most welcome on A to Z motivational. आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं गायत्री मंत्र का अर्थ एवं उसके फायदे। जानिए सब कुछ इस वीडियो में। गायत्री मंत्र को महामंत्र कहा जाता है। हिंदू धर्म में इसका महत्व सर्वोपरि है। मान्यता है कि दुनिया की पहली पुस्तक ऋग्वेद की शुरुआत इसी मंत्र से होती है। ब्रह्मा जी ने चार वेदों की रचना करने से पहले इस मंत्र की रचना की थी। आइए जानते हैं गायत्री मंत्र का अर्थ और उसका महत्व और फायदे। गायत्री मंत्र अन्य मंत्रों से ज़्यादा प्रभावशाली माना जाता है। शास्त्रों में इस मंत्र को बहुत ही शक्तिशाली बताया गया है। इस मंत्र का जाप करने के लिए किसी विशेष समय की आवश्यकता नहीं होती, लेकिन यदि इसका जाप निर्धारित समय में किया जाए तो यह बहुत लाभकारी साबित होता है। लगभग आज से 2500 से 3000 वर्ष पहले इसे लिखा गया था। गायत्री मंत्र को महामंत्र भी कहा जाता है। हिंदू धर्म में इसका महत्व सर्वोपरि है। मान्यता है कि दुनिया की पहली पुस्तक ऋग्वेद की शुरुआत इसी मंत्र से हुई है। ब्रह्मा जी ने चारों वेदों की रचना करने से पहले इस मंत्र की रचना की थी। गायत्री मंत्र में कुल 24 अक्षर हैं। यह मंत्र परिवर्तन, आंतरिक विकास, परमात्मा के प्रभाव को अपने अंदर दर्शाने का प्रकाश डालता है और कहा जाता है सभी मंत्रों में यह सर्वश्रेष्ठ है। गायत्री मंत्र का जाप करने के लिए तीन समय को असरदार माना जाता है। पहला समय है सूर्योदय से कुछ देर पहले, अर्थात ब्रह्म मुहूर्त में। दूसरा समय है दोपहर का और तीसरा समय सूर्यास्त के बाद का। आप इन तीनों में से किसी भी समय इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। प्रतिदिन पूजा में तीन माला गायत्री मंत्र का जाप अवश्य माना गया है। वही गायत्री मंत्र की ग्यारह मालाओं का जाप करने से भगवान की कृपा हमेशा बनी रहती है। इस मंत्र का जाप करते समय ध्यान रखें कि आपके होठों से इसकी आवाज़ आपके कानों तक जाए। इससे आपके दिमाग और मन को बहुत शांति मिलती है। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य विदुरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। माता गायत्री को प्रसन्न करने के लिए इस मंत्र का जाप श्रद्धापूर्ण तरीके से किया जाता है। इस मंत्र का अर्थ है, हे दिव्या माँ, आपका शुद्ध दिव्य प्रकाश हमारे अस्तित्व के सभी क्षेत्रों को प्रकाश में करे। कृपया हमारे हृदय से भी अंधकार को दूर करे और हमें सच्चा ज्ञान प्रदान करे। इस मंत्र के सभी शब्दों को का अर्थ अलग अलग है। ओम अदामी ध्वनि, भूर है मानव शरीर, पृथ्वी भौतिक क्षेत्र अस्तित्व, भुव महत्वपूर्ण ऊर्जा, स्वर्ग चेतना, स्वः आत्मा, आंतरिक स्थान और आध्यात्मिक क्षेत्र, आनंद तात वह सर्वोत्तर सूर्य और सौर ऊर्जा, वर्ण्यम चुनने के लिए, पूजा मार्गे तेजस स्वयं दिव्य प्रकाश, देवस्य दिव्य दीप्तिमान अर्थात धीमहि धीमहि धियो न बुद्धि, यो कौन सा, नहा हमारा, प्रचोदयात यानी प्रकाशित करे, प्रेरणा दे। कहा जाता है कि नियमित रूप से गायत्री मंत्र का जाप करने से आप चारों ओर आध्यात्मिक प्रकाश जमा कर सकते हैं। और यह है कि आप न केवल अपने अंदर के स्पंदन स्तर को बढ़ा सकते हैं, बल्कि आपके आसपास के लोगों, परिवारों और दोस्तों, परिचितों के मानसिक स्तर को भी बढ़ा सकते हैं। गायत्री मंत्र की ध्वनि हमें अपनी वास्तविक स्वरूप में वापस लाती है, जो स्वयं शुद्ध चेतना मानी गई है। यह हमें याद दिलाता है कि हम पहले से ही सिद्ध प्राणी है और हमें वह सब कुछ दिया गया है जो हमें अपनी उच्चतम अक्षमता को प्रकट करने के लिए चाहिए था। इस मंत्र का नियमित जाप करने से शांति, सुख और आनंद का भाव जागृत होता है। यह भी कहा जाता है कि यह एकाग्रता को मजबूत करता है, साथ ही भय, ईर्ष्या, घृणा, क्रोध, लालच और दरिद्रता दरिद्रता से दूर रखता है। ओके गाइज, I hope जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then okay bye.